नमस्कार दोस्तों, आज हम बज़े इस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, उसका नाम है EIA, that is Environment Impact Assessment. दरशल 70s, 80s के टाइम में हमारे इंडिया के इंदर कुछ लॉस्स बनना स्टार्ट हो गए थे, for controlling the air pollution and water pollution. चसनाला मानिंग डिजाष्टर 1975, भोपाल गेस डिजाष्टर 1984, और रिसेंटली अभी विसाखा पटनक की chemical factory में गेस का लीग होना, और vote number पे आता है हमारा आसाम की oil well में आग लगना, और आप सभी लोग चानते हैं कि इस Anthropogenic Disaster, that is Man Man Disaster के विज़े से, कितने लोगों ने अपनी जान गवाई है, और कितने लोगों को कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है, और अगर आप लोग चाहते हैं कि यह आपके घर के आसपास ना हो, आपके सहर में ना हो, और आने वाले future में यह कम हो या फिर ना हो, तो उसके लिए आपको इस वीडियो को last तर देखना है, और साथ में इस वीडियो के last में जो मैं आपको एक छोटा सा task देने वाला हूँ, उसको जरूर करना है, तो चलिए, सुरू करते हैं, भोपाल गेश ट्रेजडी 1984 के बाद, इंडियन गवर्मेंट ले के आती है, Environment Protection Act 1986, जिसके अंदर निकल के आता है, EIA 1986, देन उसे एमेंट किया जाता है, EIA ड्राफ्ट को 1994 में, देन 2006 में, और रिसेंटली फिर उसे एमेंट करने की बात चल रही है, 2020 के अंदर, जैसा कि आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, EIA, Environment Impact Assessment, किसी भी प्रोजेक्ट का, Environment में क्या Impact पड़ेगा, उसका Positive Impact भी हो सकता है, और Negative Impact भी हो सकता है, तो हम calculate करेंगे इसके अंदर Positive और Negative दोनों Impact को, और देखेंगे कौन सा जाता है, अगर वहाँ पे Negative Impact बहुत जादा निकल के आ जाता है, तो हम उसे Environment Clearance नहीं देंगे, इसके अंदर बहुत सारे Projects हो सकते हैं, जैसे Railway, Roadway, Infrastructure, बड़े-बड़े Coal Mining हो गया, डेम बनाना हो गया, यह किसी भी प्रकार के कोई ही Project, छोटे से लेकर बड़ा Project इसके अंदर आ जाता है, और इसके अंदर Environment Clearance लेना बहुत जरूरी होता है, EIA के Process को हम आसान से सब्दों में समझने की कोशिज करते हैं, पहला है Side Selection, Side Selection के अंदर होता है कि आप किसी भी जगे का Selection करते हैं, इस जगे के अंदर हम कोई भी Project को Establish करेंगे, Suppose कोई भी अगर आप Dam बनाने जा रहे हैं, या फिर कोई Coal Mining कर रहे हैं, तो उस जगे का आप Selection करेंगे, उससे हम कहते है Side Selection, Second Number पे आता है Conduct EIA, मतलब उसका Environment में क्या Impact पड़ेगा उस Project का, वो हम देखेंगे उसको Assess करने की कूशिज करेंगे, Third Number पे आता है NOC Application, हम Non-Objection Certification का Application लेंगे, कि क्या सब लोग उससे NOC है, सभी डिपार्टनों से NOC दे देंगे, तो वो NOC Certified हो जाएगा, Then Fourth and the Last One is Public Hearing, आप लोग उसमें अपने सुझाओ देंगे, कि इसमें क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, क्या Implementation करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए, तो ये Fourth Number पे होता है, और फिर इसके Report बनाकर Environment Expert Committee को भेजा जाएगा, जो कि देखेंगे इसके अंदर क्या Pros और Cons को Calculate करते हैं, इसके Negative Impact को और Positive Impact को Calculate करते हैं, और फिर इसके बार डिसाइड होता है कि किसी उस Project को Clearance, Environment Clearance मिलनी चाहिए या नहीं, लेकिन ये जो हमारा Implementation है, इसका Implementation बहुत ही जादा Weak है, और बहुत ही जदा Weak देखने को मिला है, जिसके वज़े से इतने सा Disaster हमारे सामने निकल के आते रहे हैं, Government फिर आती है EIA 2020 Draft के साथ March में, और इसके अंदर बहुत सारे Rules और Regulation को Change करते थी हैं, तो एक तरफ Environment List और एक तरफ Government दोनों के बीच में तना तनी मची हुई थी, Government ने Public Hearing मागी कि आप 30 जून तक इसकी Public Hearing दीजे, आप अपने Suggestion दे दीजे, लेकिन ये मामला फिर जाता है दिल्ली High Court, और दिल्ली High Court के अंदर सुनवाई होती है, और दिल्ली High Court का फैसला आता है कि इस टेट को Extend करके 11 अगस्त कर दिया जाए, अब इस Matter में Government का कहना है कि देखी, हम एक Developing Country है, हमें Develop करना होगा, हमें Projects बनाना होगा, अगर हम इसी Environment के Clearance में फसे रहेंगे, तो हम अपने Projects को टाइम में पूरा नहीं कर पाएंगे, और हमें Late हो जाएगा, और हम Develop Country नहीं बन पाएंगे, अगर हम एक Developing Country हैं, तो हमें Road तो बनाना होगा, Infrastructure भी त्यार करना होगा, तो इसलिए हम Environment Clearance को थोड़ा साइड में रख रहे हैं, वहीं पर दूसरी तरफ, Environment List कहते हैं, यह सिर्फ Government अपना फाइदा दिख रही है, सिर्फ और सिर्फ पैसों के वेज़े से Environment का नुकसान कर रही है, अब हम देखते हैं कि इसके अंदर जो Changes हुए हैं, उनकी वेज़े से क्या-क्या Problems निकल के आ रही हैं, तो पहला Point ज यह सबसे ख़दरनाक Point है, इसको अप्रेल में Supreme Court ने भी कहा था कि जो X-Facto Environment Clearance है, वो एक गलत है, ऐसा Rules, ऐसा Regulation, ऐसा Laws नहीं बनने जाहिए, यह Supreme Court ने भी कहा है, लेकिन अब आप खुर सोच सकते हैं कि कल को अगर कही Mining हो रही है, कहीं पर भी ऐसे Projects बन रहे हैं, तो Government कहेंगे कि आप Projects बना लीजिए, आप Projects स्टार्ट कर दीजिए, आप बहुत सारे पोधों को काट दीजिए, और वहाँ पे Mining स्टार्ट कर दीजिए, Environment के लिए समबाद में लेते रहेंगे, तो यह उनके लिए आप सही होगा, अगर यह Draft आ जाता है, तो, Second Point है, Reduce the Time Period for Public Hearing, मतलब जो आपको अभी तक Time Period मिला था, Public Hearing का 30 दिन था, जो कि पहले ही कम था, और अब उसे Decrease करके कितना कर दिया गया है, 20 Days, Third Point है, Who Will Report the Violation, सबसे Important और सबसे खदरनाक Point है, देखें, अब इसके अंदर कहा गया है, कि जो Violator है, वो ही सिफ रिपोर्ट कर सकता है, यह तो इसे ही कहने वाली बात होगी, कि जो चोर है, वो चोरी करने जा रहा है, और वो खुद ही कहेगा, कि मैं चोरी गलत कर रहा हूं, मुझे रोको, तो यही हो चुक है, आप आप लोग रिपोर्ट नहीं कर सकते हैं, अगर यह ड्राफ्ट आ जाता है, तो इसके बाद Public यहाँ पर रिपोर्ट नहीं कर सकती, सिर्फ वाइलेटर्स ही और गवर्मेंट ही रिपोर्ट कर सकती हैं, इसके अंदर क्या होता है, कि गवर्मेंट 100 किलो मीटर रोट अलोंग दा LAC लाइन, LAC लाइन से 100 किलो मीटर तक के एरिये को strategic location दे देगी, और उसके अंदर वो कोई भी प्रोजेक्ट बना सकती है, और उसका उस प्रोजेक्ट का एक भी information पब्लिक के साथ शेयर नहीं किया जाएगा, अब आप खुद सोचिए, LAC का इतना बढ़ा एरिया, नौर्थ इस तो पूरा का पूरा उसके अंदर आ जाता है इसका कोई भी accountability नहीं रहे की तो, अब देखिए, यह एक तरफ है ecology और एक तरफ है economy, हमेशा से ही देखा गया है कि economy और ecology के बीच में हमेशा से ही लडाई चलती आ रहे है, economy हमेशा से development की बात करती है और ecology कहती है कि environment को protect करके रखा जाए, ecology कहती है कि अगर environment ही नहीं रहेग तो, आप future कैसे decide कर सकते ही, future ही नहीं रहेगा, future ही समाप्त हो जाएगा, जैसे कि climate change और बहुत सारे से points है, जो कि आप सभी लोग चानते है, और economy कहती है कि अभी तो हमें develop करना है, जो developing countries है, उनका कहना है कि अभी हमें development की और जाना है, हमें develop country बनना है, आज हमें जरूरत ह है कि हम ecology और economy दोनों के बीच में एक balance बना के रखें और एक balance को दूरें, एक ऐसा approach को लेके आए, जिससे हम दोनों को balance way में आगे बढ़ा सके, हम जैसे कि आप कह सकते है, sustainable development goal, ऐसा development जो कि sustainable हो, जिससे environment को भी बहुत कम नुक्सान पहुँचे और हमारी economy भी आगे बढ़ती चली जाए, इसके लिए मैं आपको तीन article सजेस्ट करूँगा, जो कि इस समय आपके screen में है, आप इसे देखिए, कोशिस करिए, इसकी link में description box में दे दूँगा, तो आप कोशिस करिए कि इन article को एक बार जाके पढ़िए, और अपने खुद के points बनाने की कोशिस करिए, तो कि drafts चो निकल के आए हैं, उस drafts को पहरे अची तरीके से पढ़ना है, 84 piece का draft है, आप Google में सर्च करेंगी, तो generally आपको मिल जाएगा, तो कुछ points में उसमें highlight कर दूँगा, और description box में link दे दूँगा, तो वहां से आप उसके download कर सकते हैं, या directly Google से भी पढ़ सकते हैं, पहला Second point आपको यह दिहां रखना है कि आपको government के arguments को पढ़ना है, मैंने कुछ articles बताये थे previously, उसको देखी, उसको आप read करिए, government के articles को पढ़िए, environmentalist के article जो उनके arguments हैं, उनको पढ़ने की कोशिस करिए, तीसरा point और अपना खुद का opinion बनाने के कोशिस करिए, मैं बिल्कुल भी सकते हैं, अपने arguments बनाएं और अपने suggestion को email ID जो नीचे आ रही है, इस email ID में आपको इसको भीजना है, 11 अगस, date ध्यान से note down कर लीजे, 11 अगस 2020 से पहले पहले इसको आपको mail करना है, आपका एक mail बहुत सारी चीजों को change कर सकता है, प्लीज वीडियो को like कीजिए, share कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने friends and family members के साथ इसको share कीजिए, various social media platform के अंदर भी इसको share कीजिए, और जादा जादा comment कीजिए, आपको कैसे लगा ये वीडियो, जरूर नीचे comment section में बताइए, और अपने suggestions हम तक जरूर पहुंचदा दे रहिए, और चैनल को subscribe जरूर कर दालू तो आप से बोचल्दी से पहुंच जाए, और bell icon को दवाना बिलकुल भीना बुलिए, so thank you, thank you very much.